प्रिय छात्र छात्राओं, आज हम प्रकाश के apwartan के बारे में जानेंगे। प्रकाश के apwartan को पढ़ने से पहले हम एक माध्यम के बारे में जानेंगे। माध्यम जो होते हैं, माध्यम से तात्पर्य है जिसमें प्रकाश का किरण गमन करता है। जैसे वायु, वायु जो है एक ऐसा माध्यम है जिसमें जो कण होते हैं वो काफ़ी दूर दूर पाए जाते हैं। अगर हम इसके सापेक्ष कांच को देखें तो जो कांच के बीच की, कांच में कणों के बीच की दूरी होगी वो वायु की अपेक्षा कम होगी, अर्थात वायु में कणों के बीच की दूरी अधिक होती है, जबकि कांच में कणों के बीच की दूरी कम होती है। जिसमें कणों के बीच की दूरी अधिक होगी उसको विरल माध्यम बोलेंगे, और जिसमें कणों के बीच की दूरी कम होगी उसे सघन माध्यम कहा जाएगा। आप सघन माध्यम और विरल माध्यम से परिचित हो चुके हैं। अब हम प्रकाश के apwartan को समझते हैं। मान लीजिए एक प्रकाश का किरण वायु से होकर कांच में प्रवेश कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि चूंकि ये विरल माध्यम है और यहाँ से ये सघन माध्यम में प्रवेश करने वाला है, तो इस बाउंड्री सरफेस पे जो है ये प्रकाश का किरण मुड़ जाएगा, अर्थात प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय मुड़ जाना ही प्रकाश का apwartan कहलाता है। जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करने लगती है तो इस अभिलंब की ओर झुक जाती है, अर्थात apwartan के बाद जिस समय ये मुड़ता है उस समय अभिलंब की ओर झुक जाता है, और इस स्थिति में आपतन कोण का मान apwartan कोण से अधिक होती है। आपतन कोण का मान apwartan कोण की अपेक्षा अधिक होती है। परंतु जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से, जैसे कांच से, वायु में प्रवेश करती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है।
और तब आपतन कोण का मान apwartan कोण से कम होता है, अर्थात apwartan कोण जो होता है वो इस आपतन कोण से अधिक होता है। यही जो है प्रकाश का apwartan है, अर्थात प्रकाश की किरण का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाते समय मुड़ने की घटना प्रकाश का apwartan है। अर्थात बाउंड्री सरफेस में ये क्या हो जाता है, मुड़ जाता है। दो कंडीशन है, जब विरल माध्यम से सघन की ओर आएगा तो अभिलंब की ओर झुकेगा, और जब सघन से विरल की ओर जाएगा तो अभिलंब से दूर हट जाएगा। यही जो है प्रकाश का apwartan है। प्रकाश का apwartan क्यों होता है, अगर इस प्रश्न पर आए तो प्रकाश का apwartan होने के पीछे एक ही कारण है। प्रकाश की जो चाल होती है वो विभिन्न माध्यमों में अलग-अलग होती है। अलग-अलग माध्यम में कणों के बीच की दूरी अलग-अलग होने के कारण प्रकाश की चाल हर एक माध्यम में अलग-अलग होती है, और इसीलिए जब यह एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करने लगता है तो मुड़ जाता है, और इसी को प्रकाश का apwartan कहते हैं। वह माध्यम जिसमें प्रकाश का वेग अधिकतम होता है प्रकाशीय विरल माध्यम कहलाता है, ऑप्टिकली रेरर मीडियम के नाम से जानते हैं। जबकि जिसमें प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है प्रकाशीय सघन माध्यम अर्थात ऑप्टिकली डेंसर मीडियम के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से हम प्रकाश के apwartan अर्थात Refraction of light के बारे में जान चुके हैं।
subscribe कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए।